अगमार्थम तो देवानाम निर्गमार्थम तो रक्षशाम सर्वभूतितार्थाया घंटानादम करूम्याम नमस्कार इस शलोक के अंदर ये प्रार्थना की गई है कि शंग और घंटे की दोनी से रक्षशों को दूर भगाया जाता है और देवताओं को बुलाया जाता है इसलिए हमारी पूजा में सुरू से जो यग अनुस्ठान होते आए हैं उसमें शंक नात, घंटी नात, ओंकार की नात एक अभिन अंगरा है यानि इन अवर अनुस्ठान, इन अवर पूजा, रिचुवल्स, कौँच ब्लोविंग, घंटी, साउंड इस आर वेरी इंपोर्टेंट पार्ट्स अप दी पूजा और आज इसकी जरूरत है, आज हमें जरूरत है इसी तरह की पॉजिटिव वाइबरेशन की जो आपके घर को पूरी तरह से पॉजिटिवली वाइबरेट करें आपके सर्राउंडिंग को पूरी तरह से पॉजिटिवली वाइबरेट करें और आप अपने रिंग टोन में अपने अलारम चून में इस तरह की ध्वनी को लगाएंगे तो उसके बेनिफिट आपको मिलेंगे उसे एक पॉजिटिव एनेट सी एट्मोस्पेर में क्रेट होगी और आपको अच्छा फील होगा अच्छा नभाग होगा आपको आपका अड यूनिवर्सल थर्मल ओरा स्केनर मॉलिक्युलर फ्रिक्वेंसी डिवाइस है इसको हम पॉजिटिव एनेट्जी का सांपल डालेंगे और इसके माद्यम से जो यह साउंड है घंटी की साउंड शंकी साउंड ओम की जो नाद है उसको चेक करेंगे कि देसांड आफ घंटी तो यह सके अदर अपने आप खुलेगा नभी डिग्री मलब 25 परसेंट, 180 तो 70 डिग्री का मतलब है 75 परसेंट और 30 डिग्री का मलब 100 परसेंट, तो अब यह चाहक करना है कि जो यह घंटी साउंड है यह शंक की साउंड है, ओम की जो नाद है यह कितनी पॉजिटिव है थू इसको इसको प्रेक्टिकल तो अभी आप देखेंगे इसको प्रेक्टिकल इसको प्रेक्टिकल अम् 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 कुछ कुछ अमौन। वाल झाल बौल्बरा लाणंद कर दो ऑन से रहें दोगि करें, भोल्वरा है धर में भोल्बरा थकर ये से लोगिए परेका कम अश्वार हैं? लोगित के वे बनारू में वैप्ट में दोह करें, प्ला ब cit this would be kinda the Wheal binaण बनारू में भिले सनकर था झाल झाल अभी आपने देखा कि पारा स्केनर को एनर्जी जो इसकेन करता है बातावरण के अंदर जो वाइब्रेशन से पॉजिटीव वाइब्रेशन उसको सकेन करता है थूरू पॉजिटीव सांपल तो किस तरह से उसने 307 डिग्री का एंगल बना है इस चीज को यह कंफर्म करता है की जो काउं से ब्लोविं है और सांद गंती अंद वोओं कार तो इस पॉजिटीव ने जोड़ी ने रिए यह कं लुजिटीव आचा जोड़ी पॉजिटीव धॉजिटीव पॉजिटीव दिया ऊंद दो ब्लोग देवाद नूंस आट इस दिट्रीव द्रीटीव तो यूश मस्ट फॉलो आप देखेंगे इसका लेंक साउंड का वहाँ से इसको आप डाउनलूट कीजिए कोपी कीजिए और अपने सिस्टम में उसको जो है सेब करके और अपने रिंग टॉन बना दीजिए गा और एक चीज मुझे यह बतानी है बहुत सारे सब्सक्राइब लेवर हैं हमारे जिन्होंने यह पूछा है कि पकड़ना कैसे इसके बहुत लोग कहते हैं कि इसको इस तरह से पकड़ेंगे तो यह आपका स्केनर बिल्कुल स्टेबल रहेगा कि जब यह मूब करेगा तो यह आप पर टग रहेगा इसको आपको थोड़ा सा आगे रखना ह है किन्तो आपने हाथ का बैलेंस इस धंक से बनाना है कि इसको जो है बिलकुल सेम उसमें रखे हैं लो न आप न डाउन यानि डाउन में अगर वेट जहां बढ़ता तो अपने हाथ को इस एसाफ से बैलेंस कर लें तो बैलेंस यह बोध हैंट्स और टीप सम डिस्टेंस फ तो उम्मीद है कि आप इस तरह की द्वनी को अपने दिन्चरिया में जोड़ेंगे और इससे लावानमित होंगे जैसा आज का समय चल रहा है ऐसे समय में इस तरह की डिवाइन एनर्जी डिवाइन साउंड्स की हम सब को जरूरत है ओम शाद्ट